हेलो एबरिवन कैसे आप लोग उमीद करते हूं आप लोग ठिक ठाक होंगे और अपने मैथ के लेवल को एक स्टेप और आगे बढ़ाने के लिए अपने पूरे परियास कर रहे होंगे तो आईए हम आच चुके हैं आज क्लास 12 का एक्सरसाइस 5.7 चैप्टर 5 का जिससे पहले के वीडियो और इंट्रॉड़क्शन हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले ही अप्लोड हो चुका है तो प्लीज टाइम वेश्ट ना कीजिए और अपने स्टेप को अपने क्या कहते हैं मैथ के कॉंसेप्ट को एक अलग लेवल पर ले जाने के लिए हमारे वीडियो को जरूर देखिए आपको मैं उमीद दिलाता हुए विश्वास दिलाता कि आप जब देखोगे तो आप कहोगे कि हाँ बहुत अच्छा ही तरीका है बहुत अच्छा ही तरीका है इसको समझाने का तो प्लीज अगर हमारे वीडियो अगर चैनल आपको पसंद आता है तो चैनल को लाइक और सस्क्राइब करना ना भूलिए तो चलो स्टार्ट करते हम आज क्लास 12 का एक्सरसाइज 5.7 का ज्यादा आप लोगों का टाइम वेश ना करते हुए तो मैंने भी उठा लिया अपना पैन आप भी उठाइए अपना पैन और कॉपी और शुरू हो जाईए मेरे साथ आज का सफर पर बिल्कुल ही इजी सफर है आज का तो आए भाई कहानी को क्या कर देते है शुरू आज पूरा एक्सरसाइज यह का होने वाला है वन सौट होने टेलीगरान चैनल पे आपको मिल जाएगा ओटीसी स्टडी स्मार्ट और आप इसका बैया जो लिंक है मैं इसके डिस्क्रिशन में डाल दूँगा जाईएगा वहाँ पे वहां से इसको क्या कर लीजिएगा डाउनलोड कर लीजिएगा चलो भया स्टार्ट कर देते हैं तो में किया कर देते हैं डबल टेरिवेटिव कर देते हैं तो सिंगल डेरिवेटिव का क्या लिखते हैं symbol होता है या तो इसको y डैस से लिग दो और इसको क्या लिख सकते है y double dash से या इसको y one से लिख दो और इसको क्या लिख दो y two से लिग दो double derivative का क्या होता है formula होता है D square y upon dx square e double derivative का क्या है हमारा symbol है इसी समर्दि परजेंट करते है ठीक है सर्, तो चल वहिया exercise को स्टार्ट करते हैं ताहरे सबसे पहला सबसे में क्या मान लेता हूं क्या है वाई क्या है क्या है क्या है वाई इसंसरे अंदर में यहelा क्या है कोस्टन जो कि मैंने क्या माल लिया वाइब आ लिया और मैं यहां पर बाउंड बना देता हूं वही आ बाउंडरी ताक्कि मैं इसी के अंदर में रह पाऊंडरी चलो भाई है जो बाउंडरी बना दिया अब डेवल डेरेटिव करते हैं इसका एक बार और तो क्या हो जाएगा भी यह simple 2 इसका तो क्या हो जाएगा जीरो ती है क्या आगया हमारा answer आगया है double derivative का से बैसे इसका करता हूँ इसको क्या माल लेता हूँ y माल लेता हूँ y क्या x की power 20 है तो इसका single derivative करो यानि y dash is equal to 20 आगया जाएगा और पावर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है, इसी का एक वार और डेरिवेटिव कर दो, 19 आगे आजाएगा, 20 पहले से था, और X की पावर एक और कम हो जाएगा, 18 हो जाएगा, यानि Y-S is equal to में, 380 X की पावर, 18 आगया हमारा answer, बिल्कुल ही, इजी, इजी सा है, ऐसे ही सेम कहानी, इसके लिए भी कर देते हैं, Y माल लेता हूँ, Y is equal to में क्या था, X dot में cos X था, तो single derivative करते हैं, तो साफ साफ देख रहा है कि into वाला क्या लग रहा है, रूल रग रहा है, इन्टू वालम क्या करते हैं, पहला ऐसे ही दूसरे का derivative, ठीक है सर्थ, पहला ऐसे ही दूसरे का क्या हो जाएगा, माइनस का साइन X, क्या हो जाएगा, पहला ऐसे ही दूसरे का क्या हो जाएगा, माइनस का साइन X, दूसरा ऐसे ही पहले का derivative तो 1 हो जाएगा कोई लेना देना नहीं है मन से अब इसी को double derivative कर दो यानि dy double dash ठीक है सर क्या होगा माइनस को बाहरे लिखो इसका into other rule पहला ऐसे ही दूसरे का derivative ठीक है सर पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative है ठीक है सर होगी हम माइनस ऐसे रखा पहला ऐसे दूसरे का derivative दूसरा ऐसे पहले का derivative अब पलस में कोस का क्या होता बाई माइनस का sine x होता है ठीक है सर यानि y double dash is equal to y double dash is equal to में minus क्या हो जाए कहानी यह तो ऐसे रहेगा sine का क्या होता है cos x plus में sin x का sin x ही रहेगा और x का तो बन लिखेने के कोई जरूरत नहीं है और यह क्या हो जाएगा minus का sin x हो जाएगा ठीक है सर यानि y double dash अंदर minus का multiply यानि कि minus यानि y double dash is equal to में अंदर multiply minus का x cos x और यह minus का sin x और यह already minus का sin x है तो क्या हो जाएगा y double dash is equal to में माइनस का x cos x और क्या जाएगा minus का 2 sin x एक और एक कितने हो जाएगे दो हो जाएगे तो यह हमारा कहानी आ चुका है ठीक है भाई लो तो पिलीज इसको no down को लो फिर बढ़ते हैं next question पर चलो भाई अब आते हैं question number कहां पर चार पर question number 4 फिर वही boundary पहले हैं आप मैं बना लू एक और ये दो फिर वही चलो कहानी श्टार्ट करते हैं आज अब इसको क्या माल लो y तो y is equal to में क्या होगे हमारा log x सिंगल derivative करते हैं log x का क्या होता है 1 by x इसी का एकवार all derivative कर दो तो क्या हो जाएगा भाईया माइनस का 1 upon me x square यह आगे हमारा answer 1 by x का क्या होता है आगे माइनस के साथ आ जाता है और 1 इसका पावर जो होता है उपर आता है इसका square के साथ हो जाता है पाकी इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देखिए उसे बहुत अच्छे से इसको explain किया गया है जिसको नहीं आ रहा तो इसको मैं क्या करूंगा जिसको अगर double derivative नहीं आ रहा तो मैं क्या करता है इसको ऐसे ली सेकतो x की power minus 1 अब minus 1 आगे ले लो बाकि solve कर लोग है तो आ जाए गया एसे इसको बहुत चड़ो करते हैं y is equal to में क्या आ गया x की power 3 log x आ गया ठीक है sir क्या हो जाएगा ये single derivative पहला ऐसे ही दूसरे का derivative पहला ऐसे ही दूसरे का derivative पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative है ठीक है sir यानि y dash is equal to में क्या हो जागा x की power 3 x की power 3 log x का क्या होता है 1 by x ठीक है sir पलस में log x ऐसे ही और इसका क्या हो जाएगा 3 x square इसको अच्छे से लिग दियता हूं तो x square हो जाएगा white x is equal to x square एक x कर जाएगा x square बचेगा पलस में क्या हो जाएगा ये 3 x square log x ठीक है sir चलो double derivative कर दो भया तो double derivative करते हैं इसका तो 2 आ गया जाएगा 2 x पलस में 3 x से ही constant इसका derivative पहला ऐसे ही दूसरे का derivative ठीक है sir पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative ठीक है sir यानि y double dash is equal to me 2 x पलस में 3 ठीक है x square का x square इसका क्या हो जाएगा 1 by x पलस में log x का log x और इसका क्या हो जाएगा 2 x ठीक है sir 2 आ गया जाएगा 1 x हो जाएगा y double dash is equal to me 2 x पलस में 3 अंदर multiply पहले एक x एकस कर दो क्या हो जाएगा 3 x ठीक है 3 x पलस में 3 टू जा 6 x log x ठीक है sir यानि y double dash is equal to me 3 or 2 5 x पलस में 6 x log x आ गया जादा जादा x कॉमन ले सकते हैं और कुछ नहीं बस यह हमारा क्या आ गया एंसर आ गया यह भी कहानी क्या हो गया हमारा समाप्त हो गया है अब बढ़ते हैं अपने होसन नमबर 6 की तरह तो इसको भी क्या माल लेता हूँ y माल लेता हूँ y is equal to में क्या हो जाएगा भाया e की पाउर x sin 5 x y into वाला रूल चलो single derivative करो पहला ऐसे ही दूसरे का derivative पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative ठीक है सर यह निवाई डैस is equal to में पहला ऐसे ही दूसरे का derivative sign का क्या होता है cos 5 x का 5 x into में 5 ठीक है सर पलस में यह ऐसे ही रहेगा इसका derivative क्या हो जाएगा same यह ही रहेगा फिर double derivative कर दो इसी का 5 तो constant ऐसे ही रहने दो 5 को 5 constant है ऐसे ही रहने दो क्या रहेगा इन दोनों में into अलग क्या रगेगा रूल लगेगा पहला ऐसे ही दूसरे का derivative पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative ठीक है सर यह हो गया पहला ऐसे पास का पास ही रहने दिया पहला ऐसे ही दूसरा ऐसे ही पहले का derivative क्या है कि सेम कहानी इसके लिए भी पलस इसके लिए भी इसको पहला मालो या कोई पहला मालो क्या करना है पहला ऐसे ही साइन फाइव एक्स दूसरे का derivative पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative ठीक ऐसा तो क्या हो जाएगा ये तो य डबल डैस इसकोल टूँ हो जाएगा पास तो ऐसे ही रहेगा चलो गया एक्स का एक्स की पावर एक्स कॉस का क्या होता माइनस का साइन फाइब एक्स और फाइब एक्स का क्या हो जाएगा 5 पॉलस में यह चीज ऐसे ही रहेगा कॉस 5x और e की पावर x का e की पावर x ही रहेगा चलो इसका करो पॉलस इसका ब्रेकेट यह पे बन क्योंकि 5 के वले सी से मलिटिप्लाई में है पॉलस इसका करो साइन 5x का ऐसे ही रहेगा और e की पावर x का e की पावर x ही रहएगा पॉलस e की पावर x का e की पावर x ही रहएगा साइन का क्या होता है कॉस 5 x इंटू में क्या रहेगा इंटू में 5 ठीक है का नहीं बस अंदर 5 का क्या करदो multiply answer आ जाएगा 5 का 5 से करूँगा तो 25 minus का minus e की पावर x और sin 5x ठीक है सर पलस यह क्या हो जाएगा 5 अंदर multiply कर रहा हूँ 5 e की पावर x और cos 5x ठीक है सर और यह क्या था पलस में sin 5 x और e की पावर x e की पावर x को उपर ही लिख देता हूँ ऐसे देखो पलस देखो e की पावर x है और यह क्या है sin 5 x है पलस में यह क्या हो जाएगा 5 e की पावर x और यह cos 5 x हो गया ठीक है वह कहानी इस x को मैं थोड़ा रेट से लिख देता हूँ ताकि दीख जाए आप लोगों को यह x 5 x और यह भी 5 x है ठीक है सर आगे और कुछ करना है क्या देख लेते हैं कुछ और है क्या यह माइनस का sin 5 x और यह एक है यानि की y double x is equal to be क्या हो जाएगा ठीक है सर और यह पलस का 5 e की पावर cos x क्या हो जाएगा पलस का 10 e की पावर x cos 5 x हो जाएगा तो यह आगे हमारा क्या भई एंसर यह आ चुका है हमारा एंसर तो प्लीज नोट डाउन कर लो भईया थोड़ा जगह कम था इसी में अर्जेस्ट मैंने कर दिया है बाकी कोई दिक्कत होगा तो वीडियो को रिमाइंड करके जरूर देख लीजेगा प्लीज नोट डाउन कर लीजिए अब आते है कोस्टन नमबर सेवन की तरफ तो कोस्टन नमबर सेवन क्या कर देखते हैं इसको वाई मानता हूं तो वाई इसकोल टू बे क्या हो जाएगा ए की पावर 6X कोस 3X यानि कि सिंगल डेरिवेटिव करता हूं तो पहला ऐसे ही दूसरे का डेरिवेटिव पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का डेरिवेटिव ठीक है सर यानि वाई जैस इसकोल टू में पहला तो ऐसे ही लिखना है ठीक है सर इसका क्या होता है माइनस का साइन 3X हो जाएगा कोस का क्या होता है माइनस का साइन 3X का 3X और 3 का 3 ठीक है सर, फॉलस में ये तो ऐसे ही रहेगा और इसका क्या हो जाएगा, एक पावर 6 का 6x और 6x का 6 हो जाएगा, ठीक है सर, अब इसको थोड़ा अच्छे से लिखे लेता हूं, क्या हो जाएगा, माइनस 3, ठीक है, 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 ठीक है तहों त्यानि वाई डबल डेस इसकोल टू क्या होगा तो क्या होगा सर क्या होगा क्या होगा तो देखते हैं माइनस 3 constant ठीक है पहला ऐसे ही दूसरे का derivative ठीक है सर पहला ऐसे ही दूसरे का derivative ठीक है सर पहला ऐसे ही दूसरे का derivative पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative ठीक है सर चलो इसको हम दूसरे पेस्ट बता देंगे इसको ज्यादा एक्सप्रेंट करते हो न तो खिचड़ी पक जाएगा का नीचे चलो माइनस तीन की लिए पहला ऐसे धूसरे का डेरिवेटिव पुलस में दूसरा ऐसे ही पहले का डेरिवेटिव पहला क्या था e की पावर 6x था ठीक है सथ आगे बढ़ाते है यानि y double dash is called to a minus 3 क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा e की पावर 6x ऐसे रहेगा sine का क्या होता है cos 3x into में क्या जाएगा 3 ठीक है सथ ये तो ऐसे ही रहेगा sine 3x है ये गड़ा बड़े लिख दिया गया है भाई sine 3x है क्या है ये sine 3x है sine 3x था तो sine पहला ऐसे ही दूसरे का derivative दूसरा ऐसे ही पहले का derivative क्या हो जाएगा e की पावर 6x का 6x ही रहेगा into में क्या जाएगा 6 ये हो चुका plus में 6 का 6 ऐसे ही रहेगा इसका क्या हो जाएगा e की पावर 6x और cos का derivative क्या होता है minus का sine और ये 3x का 3x और दू में क्या आगया 3 ये तो ऐसे रहेगा cos 3x और e की पावर 6x का 6x into में क्या आगया 6 आगया बस इसको अच्छे सर्प्यास से अंदर रड़ multiply multiply कर लेंगे minus 3 का multiply इसके साथ कर दिया जाए तो minus 3 3 जा 9 minus का 9 e की पावर 6x और cos 3x हो गया चलो गया फिर इस minus 3 का इसके साथ तो minus का 6 3 जा 18 6 3 जा 18 और e की पावर 6x और ये क्या है sin 3x हो गया ठीक है सर्थ एसी सेम का इसका तो minus का है तो minus आ जाएगा 6 3 जा 18 e की पावर 6x और sin 3x है ठीक है सर्थ हो गया और ये plus है तो plus 6 का अंदर multiply तो 36 e की पावर 6x और ये cos 3x हो गया बस अब देखो एक जैसा term कौन सा है बस उसको लिन दो क्या है a cos 3x cos 3x वाला ये रहा minus का 9 और 36 क्या जाएगा 27 किदर हो गया 27 e की पावर 6x cos 3x हो गया ठीक है minus और minus minus 18,18 36 e की पावर 6x और sin 3x और कुछ का आ सकता है common हंजी सर्थ common आ सकता है y double dash is equal to 9 9 और e की पावर 6x common आ सकता है तो ये 3 बच जाएगा और ये क्या बच जाएगा cos 3x और minus ये 4 बच जाएगा और ये sin 3x बच जाएगा यहां तक भी छोड़ सकते हैं गाड़ी को ये भी आगे हमारा answer प्लीज नोट डाउन कर लीजिए और बाकि ये दोनों next page पर बताता हूं तब तक इसको उतार लीजिए चलो भया अगला देखते हैं इस वाले का इस वाले को ले चलते हैं next page पर next page पर चलते हैं आठवा question क्या है हमारा 10 inverse x है इसको मैं y मा लेता हूं तो y is equal to में क्या हो जाएगा हमारा 10 inverse x हो जाएगा बिल्कुल sir बिल्कुल तो अब इसको solve करते हैं तो single derivative कर दो तो y is equal to में क्या हो जाएगा 10 inverse x का क्या होता है one upon में one plus one plus x square होता है derivative ठीक है sir अब इसका double derivative कर देते हैं तो double derivative करो भहिया नीचे वाला ऐसे ही divide वाला rule लग जाएगा नीचे वाला ऐसे ही उपर का derivative प्लस में उपर वाला ऐसे ही नीचे का derivative अपन में नीचे वाले का square ठीक है sir यानि y double dash is equal में क्या हो जाएगा इसका तो one का zero zero से multiply हो कर पूरा term zero पलस में one से कोई लेना देना नहीं one का zero x square का क्या हो जाएगा two x upon में क्या हो जाएगा one plus x square का whole square यानि y double dash is equal में क्या हो जाएगा two x upon में one plus x square का square ये क्या गया हमारा आठवे का answer ठीक है sir अब आता है अपने question number nine की तरफ तो nine question क्या कह रहा भया log log x कह रहा है इसको y मान लेता हूँ तो y is equal क्या हो जाएगा log log x हो जाएगा पहला derivative करता हूँ single derivative तो भई देखो क्या होगा इस पूरे को x मानो पूरा x का term तो log x का क्या होता है one by x और x क्या था हमारा log x अब इस log x का क्या होता है one by x होता है ठीक है सर्थ यानि y डैस इसको अच्छे से लिखता हूँ तो one upon में x log x हो गया ठीक है सर्थ कोई दिक्कत परसा नहीं नहीं सर्थ अब इसका double derivative करता हूँ तो भाई क्या करते हैं डिवाइड वाला रूल लगाते हैं नीचे वाला ऐसे ही उपर का derivative माइनस में उपर वाला ऐसे ही नीचे का derivative upon में नीचे वाले का square ठीक है सर्थ यानि y double dash is equal to में यह तो ऐसे इसका तो क्या जाएगा one का derivative constant है जीरो तो पूरा ही term 0 माइनस में one तो कोई लेना दे नहीं देखो इंटू वाला रूल लग रहा है इसम पहला ऐसे ही दूसरे का derivative पॉलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative अपोन में नीचे वाले का square ठीक है 0 से कोई लेना देना नहीं है माइनस पहला तो ऐसे ही log x का होता है one by x ठीक है सर्थ पॉलस में log x का log x one का तो 0 one का 0 अपोन में x log x का whole square यानि y double dash is called to x x कट जाएगा और यह पूरा item 0 क्या बचेगा minus का whole अपोन में x log x का whole square प्लीज नो डाउन कर लो यहां तक फिर बढ़ते अपने next question के साथ तो आव है आज चुक है अपने question number 10 के साथ question number 10 हमारे screen पे है इसको y माल लेता हूं तो y is equal to में क्या हो जाएगा भई sin log x हो जाएगा ठीक है साथ अर इसका करते है single derivative तो single derivative इसको x मानो तो sin theta या theta मालो कुछ भी मालो sin theta का क्या होता है cos theta तो cos और theta हमारा क्या है log x है और log x का derivative 1 by x होता है इसको अच्छे से प्यार से लिख लूँगा त्यानि cos log x इसको अपोन में x हो जाएगा अब फिर दुबारा इसका derivative करना है तो क्या हो जाएगा इंटिवाइड वाला rule पहला ऐसे ही उपर का derivative माइनस में उपर वाला ऐसे ही नीचे वाले का derivative अपोन में नीचे का square ठेक है सर यानि y double dash is equal to क्या होगा पहला तो ऐसे ही रहेगा इसका क्या हो जाएगा cos का क्या होता मैनस का sign log x का क्या होता sign log x और log x का क्या होता one by x होता है ठीक असा minus ये तो ऐसे ही रहेगा और इसका क्या होता 1 1 से कोई ले ना देना नहीं है और यह नीचे क्या है x square x से x गया तेल लेने यानि y double dash is called में क्या हो जागा minus का sign log x minus cos log x upon में x square यह क्या गया हमारा answer ठीक है sir यह हमारा क्या आ चुका है answer तो please note down कर लिए फिर बढ़ते हैं next question के साथ चलो वाई उतार लिए होगा आप लोगों ने अब आ चुके question number 11 पर question number 11 देखते है वाई पहले लिखता हूँ question क्या है y is equal to में 5 cos x minus 3 sin x हमें proof करना है यह वाला term क्या है यह वाला term को simplify करो double derivative plus में y is equal to में क्या आना चाहिए 0 आना चाहिए तो double derivative निकालना पड़ेगा उसके लिए हमें single derivative चाहिए तब जाकर double derivative कर पाएंगे तो पहले single derivative निकालता हूँ क्या हो जाएगा 5 का तो 5 constant cos का क्या होता minus का sin x होता है minus 3 का 3 और sin का क्या होता है cos x इसी का double derivative निकाल दो बवाई क्या हो जाएगा minus 5 तो constant है sin का क्या होता है cause x minus 3 तो constant है और बजई cos का क्या होता है minus il flat minus больше क्या हो जाएगा plus sin x हो जाएगा ठीक हैसा क्या कर सकता हूँ इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ बड़े प्यार से माइनस कॉमन ले लो माइनस कॉमन लेते एक साथ ही ये पलस का हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा माइनस का हो जाएगा हाँ जी सर बिलकूल यानि y double dash equal to be negative इस पूरे term को मैं क्या लिख सकता हूँ देखो y है की नहीं है देखो 5 cos x माइनस 3 x को मैं क्या लिख सकता हूँ y लिख सकता हूँ ये माइनस दिज़रा के क्या हो जाएगा इसको ल्टू में क्या आगया जीरो आगया एक तो method ये हो गया ऐसे प्रूफ करने का जा दूस्रा भी तरीका है इसका क्या कर तूमें alternate method क्या हो सकता आ कहानी कहानी यह हो सकता है कि double derivative और single derivative बीना derivative ये साथ लिख लो double derivative की वेली लुवए हमने - मैंने ऐसे लिख दिया पहले बस value डाल दो जीरो ला दो माइनस का 5 cos x था 3 sin x था y की value क्या थी y हमने इसको माना था 5 cos x और ये क्या है 3 sin x 5 cos x से 5 cos x कर जाएगा 3 से 3 कर जाएगा एंसर क्या गया निल बटा सनना था और हो गया ये प्रूफ, एंसर नहीं, हैंस, प्रूफ, हैंस, प्रूफ, हैंस, प्रूफ, समझ गया बात कहानी, हो गया, तो प्लीज इसको फटा-फट नोट डाउन कर लो, तो अब आ चुक है, अपने कोस्टन नमबर 12 के तरफ, कोस्टन नमबर 12 क्या कह रहा है, देखते हैं, क्या कह रहा है, कि y is equal to, में, cos inverse x है, then find dy, dx in the terms of y alone, मतलब, जू БHYम derivative करेंगे, उसमें x नहीं होना चाहिए, कौन सा term होना चाहिए, सिर्फ y वहला term होना चाहिए, x वहला term नहीं होना चाहिए, जिसका मतलब यह है, यानि देखो, किस के respect में derivative करना है, x के respect में derivative करना है, तो मैं x का value निकला जा तो यहां से x is equal to में क्या हो जाएगा भी या cos y हो जाएगा इन्वस्ता हो जाके यह बन जाएगा ठीक है साथ अब इसका derivative कर दो किसके respect में x के respect में लिखता हूँ differentiate x differentiate with respect to x तो क्या हो जाएगा यह 1 x का derivative 1 और cos का क्या होता minus का sin y और यह y आ गया था हमें लिखेना पड़ेगा dy by dx हमें तो dy by dx से मतलब है dy by dx is equal to में क्या हो जाएगा 1 यह into में into इतिधर divide में आ जाएगा sin y यहां से dy by dx is equal to minus 1 by sin किसके बरावर होता है cos y के है एक तो हमारे यह आगे अभी सी का x के respect में differentiate with respect to x x के respect में एक बार और कर दो क्योंकि हमें double derivative चाहिए ठीक है सर चलो है एक बार और कर दो तो क्या हो जाएगा d square y upon में dx square double derivative ठीक है सर यह minus minus कौसेक का derivative क्या होता है कौसेक y का तो होता है सर minus का कौसेक y got y ठीक है सर यह हो गया bracket one और यह y है था हमें लिखेना पड़ेगा क्या y d y y d x क्योंकि x के respect में हो रहा है ठीक है सर यह हो गया double derivative d square y upon में dx square is called to minus minus plus क्या आगया यह कौसेक y got y और d y dx के में value यहां से put कर सकता हूं d x value क्या है minus का sine y क्या है minus का sine y ठीक है minus का sine नहीं d by dx के value यह नहीं है minus का sine y क्या है d by dx के value d by dx के value हमारा है one by minus sine y क्या है minus का one upon में sine y है ठीक है सर अब क्या हो जाए गए d या यह भी मत डालो देखो यह डालो minus का कोसेक y ज्याद आसान है, माइनस का कोसेक y डाल दो, कहानी खतम डिवे डिएक्स के वे लू कहा है माइनस का कोसेक y, देखो डिवे डिएक्स के वे लूमने क्या निकाला है, माइनस कोसेक y वस इसे पुट कर दो, कहानी खतम d2y upon me dx, square is equal to me क्या हो जाएगा माइनस को से स्क्वेर वाई और यह क्या आगे है कोट वाई यह आगे हमारा एंसर प्लीज नो डाउन कर लो फिर मिलता है नेक्स्ट कोस्टन के साथ तो अब हम आते हैं कोसर नमबर 13 पे टो कोसर नमबर 13 देखो क्या कह रहा है y is equal to color कर लेते हैं change चलो वाई तो मैं लिखता है यहाँ पे y is equal to क्या है 3 कोस लोग x पलस में 4 साइन लोग x ठीक है सर हमें सो करना है ये वाला काम मैं प्रूव करन यह वाला हिस्सा अब यह क्या लिखा है तो हम देखते हैं क्या लिखा है यह लिखा हुआ है x square दूसरे पैनल लेता हूं क्या पता है नहीं दिख रहा हूं लेता हूं मैं x square ठीक है और यह क्या है y2 y2 मतलब double dash ठीक है पलस में x और यह क्या है y1 त्यानिकी y डेस पलस में y is equal to में क्या है 0 यह चीज़ हमें क्या करना है अब प्रूव करना है ठीक है सर प्रूव करते हैं आँ इस equation को लेगे तो चलो वह derivative करते हैं एक बार किसके y के respect X!!" के respect में क्या हो जाएगा y's equal to 3 का 3 को सगूप साइन का माइनस का Sin एक्स और एक्स हमारा क्याφा एक्स ए लॉग एक्स है लॉग एक्स क्या संहूता उन भई एक्स होता है एश्ड़ हो गरते है ठीक है सर रॉग फेर डिएस को साइन हथम Song intensive क्या है log x और log x का क्या होता है x होता है ठीक है सर अब x भाई LCM ले लो इसका त्यानि y डैस इसकोल तो मैं माइनस का 3 sign log x अपॉन में LCM ले ले लेते हैं नीचे सेम है तो सेम उपर भी ऐसे ही टम आ जाएगा ठीक है सर लोग x हो गया अब x उदर वेज दूत क्या हो जाएगा x y डैस इसकोल टू में माइनस का 3 sign log x पलस में 4 cos log x हो गया चोड़ो सर अब हमें double derivative करना है तो क्या करना है पहला ऐसे ही दूसरे का derivative हो गया double डैस सिंगल था दबल हो गया पलस में दूसरा वाला टर्म ऐसे ही पहले का derivative क्या हो जाएगा one हो जाएगा ठीक है सर इसकोल टू माइनस 3 तो constant है sign का क्या होता है cos और यह log x का log x और log x का क्या होता है by 1 by x तो x नीचे आ गया plus 4 का 4 cos का क्या होता है minus का sin x क्या होता है minus का तो plus minus क्या हो जाएगा minus 4 का 4 cos का क्या होता है minus तीसले मैंने minus लिख दिया cos का क्या हो जाएगा sin और log x का log x और log x का क्या हो जाएगा 1 by x फिर नीचे x लगा के LCM ले लूँगा यह क्या हो जाएगा x y double dash plus में y dash equal to में नीचे LCM ले लेता हूं क्या हैगा x नीचे से में ऊपर भी ऐसे ही रहने दो 4 sin log x ठीक है sir x को अब उदर भेज़ दो बड़े प्यार से sir उदर भेज़ेंगे तो क्या होगा अभी देखो कमाल होगा जब इसको इदर वे दो खट से क्या हो जाएगा x square y double dash x square y double dash ठीक है sir इदर हो गया फॉलस में x single y dash x y single derivative ठीक है sir इसकॉल्टू में इसकॉल्टू में माइनस कॉमन ले लो इन दोनों से माइनस कॉमन ले लो और क्या बचेगा थ्री कॉस लोग एक्स यह बचेगा ठीक है sir पॉलस में क्या बचेगा और पॉलस हो जाएगा माइनस कॉमन लोग एक्स फॉर साइन लोग एक्स ठीक है sir यह बच गया अब देखो एक्स स्कॉर य डबल डैस पॉलस में एक्स वाई सिंगल डैस इस्कॉल्टू में माइनस और इस पूरे टर्म का वैलू देखो क्या यहां पर य क्या है यह है यह लिख सकता हूं यह माइनस जड़ाए क्या हो जाएगा पलस में X Y यह आगया हमारा क्या वाई लोग एंसर हो चुका है तो प्लीज इसको क्या कर लिया जाए नो डाउन कर लिया जाए ताकि हम next question कर सके है अपने question number 14 के साथ 14 देखते है वाई y is equal to me this दिया तो मैं भी यहाँ पर लिख देता हूँ कि y is equal to a e की power m x पलस में b e की power n x ठीक है sir मैंने question यहाँ पर लिख दिया क्या prove करना इसको short form में थोड़ा बनाते हैं चीज़ें को असान करने के लिए क्या लिख सकता हूँ भाई सर लिख सकता हूँ यह double derivative है y double dash ठीक है minus में क्या है m plus n है ठीक है sir और यह क्या है single derivative ठीक है plus में m n y is equal to me 0 यह चीज़ें में क्या करना है भाईया prove करना है ठीक है sir बिल्कुल करेता है तो चलो करते हैं इसको prove तो पहले double derivative, single derivative सब निकालना पड़ेगा तो निकालते है double derivative फिर single derivative उसके लिए हम पहले single derivative निकालते हैं चलो तो क्या होगा यह तो constant रहेगा e की पाउर mx का e की पाउर mx रहेगा into में क्या जाएगा m ठीक है sir plus b constant रहेगा e की पाउर nx का nx रहेगा into में क्या जाएगा n इसको सजा के अच्छे से लिख देता हूँ तो क्या हो जाएगा भईया a m e की पाउर mx plus b n e की पाउर nx ठीक है sir एक तो मैं equation यह ले लेता हूँ इसको लेने से पहले भाई देखो इस equation में क्या कर रहा है इस equation में इस equation में क्या कर रहा है y dash को m plus n से multiply कर रहा है तो हम भी क्या कर देंगे multiply कर देंगे multiply both side multiply both side by m plus n देखो इसमें कर रहा है तो हम भी क्या कर देंगे कर देंगे m plus n से तो क्या हो जाएगा we get we get तो क्या पाएंगे कि multiply m plus n किसके साथ y dash के साथ ठीक है सर और इसका m plus n का multiply किसके साथ a m e की power m x plus में b n e की power n x अंदर पहले multiply कर देते हैं यानि m plus n y dash is call to m का multiply कर दो क्या हो जाएगा a m square e m x plus में m का इसके साथ तो b m n e की power n x plus में n के इसके साथ त्यानि a m n e की power m x plus में n के इसके साथ तो b n square e की power n x हो जाएगा ठीक है सर एक तो बन गया equation यह यह बन गया एक equation ठीक है सर आगे क्या करें मालनों इस equation को क्या नाम देता हूँ इस वाले को क्या नाम देता हूँ पहला और इस वाले क्या नाम देता हूँ दूसरा ठीक है सर इसे ही अब इस वाले equation का हमें क्या करना पड़ेगा double derivative double derivative चेक करो वह यह तो y double dash is equal to am तो constant है am हमारा constant है e की power mx का e की power mx ही होता है लेकिन into में क्या गया m हा गया ठीक है सर पलस इसका क्या हो जाएगा bn तो constant है e की power nx का nx ही रहेगा लेकिन into में क्या जाएगा हमारा n हाजाएगा इसको अच्छे सा सजा के लिख दूँगा तो y double dash is equal to में क्या हो जाएगा am square e की power mx पलस में bn square e की power nx यह बन गया हमारा y dash यह बन गया equation number माल लेता हूँ क्या था यह माल लेता हूँ equation number second या third third माल लेता हूँ equation क्या माल लिया जाए third माल लिया जाए second है और यह third है और y is equal to यह था न तो y को multiply करना पड़ेगा m पलस n से देखो y is equal to हमने क्या लिया था y is equal to मैंने माना था a a e की पावर m x a e की पावर m x पलस में b e की पावर n x इसको देखो भईया y को m n से multiply करना था हम भी लिखेंगे multiply multiply both side by m m n से हम दोनों side multiply करदेंगे देखो y में m n से multiply कर रहा है तो हम भी करदेंगे तो क्या पाएंगे भाई ऐसा हम पाएंगे कुछ ऐसा कुछ ऐसा क्या पाएंगे सर आओ देखते हैं क्या पाएंगे चल्ड़ भाई तो m n से multiply करो तो y m n या m n y m n y होगा ठीक है अब इसका multiply करेंगे m n से इसका इसका a e की पावर m x पलस में b e की पावर n x से ठीक है यानि m n y is called बंदर multiply a m n e की पावर m x पलस में b m n e की पावर n x एक बन गया equation हमारा ये जो की equation number नाम देता हूँ इसका 4 equation number में देता हूँ इसका 4 equation number ये 4 हो गया ठीक है अब equations second third and fourth equation second third and fourth put put in equation first पहले में डाल दोगा इस चलो कहा नहीं करो y double dash y double dash की value कहा है ये रहा क्या वह या am e square y double dash y double dash am am square e की पावर m x e की पावर m x तो थोड़ा अच्छे से e बना देता हूँ e की पावर m x ठीक है सर y double dash का value ये हो गया plus b n square e की पावर m x हो गया ठीक है सर आगे minus m plus n y dash की value m plus n y dash की value देखो ये रहा ये सारा term लेकिन आगे minus सबका sign क्या हो जाएगा minus हो जाएगा सबका sign बदल जाएगा क्या था ये a m square e a m square e e की पावर m x minus b m n b m n b m n e की पावर m x ठीक है सर minus a m n a m n e की पावर m x e की पावर m x और ये minus b n square minus b n square इसको red से कर देता हूँ मैं b n square b n square e की पावर m x e की पावर m x ठीक है सर ये हो गया मैंने plus को minus क्यों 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 क्या गया क्या था minus था फिर क्या plus में फिर क्या भई plus में m n y m n y की मेरों दुखो ये रहा क्या है a m n e की पावर m x plus में b m n e की पावर m x अब देखो जो cancel out हो रहा उसको क्या कर दो cancel out कर दो जीरो आ जाता है तो बिल्कुल हमारा क्या है correct है बिल्कुल क्या हमारा correct है तो देखो ये कौन सा कौन सा cancel out हो रहा है देखो m n1 में स्कौर देखो n sq 2 m n sq 2 m ç μ x यह रहा plus कर दो माईनस का cancel out और n square वाला यह रहा plus का और n sqy mode यह रहा minus का ठीक है यह भी comed reactive माइनस का बी एमन पलस का कैंसल आउट हो गया ठीक है सर और क्या रहा गया यह देखो ए माइनस का और यह वाला कौन सा हो गया पलस का देखो सारे क्या हो गया यह कैंसल आउट हो गया है तो हम भी लिसकते हैं कि हैंस Y double dash माइनस ब्रेकेट में M plus N Y dash में M N Y इन सब को by value put क्या तो answer क्या आगया जीरो आगया हैंस proof हैंस proof हैंस हमारा कहानी क्या हो गया तो please note down कर लिजे फिर बढ़ते हैं अपने next question के साथ तो अब आते हैं अपने question number 15 पर 15 क्या कह रहा है this यह है question में लिख देता हूँ पहले मैं question में लिख देता हूँ पहले कि Y is called to me 500 Y is called to me 500 E की पावर 7X plus में 600 E की पावर माइनस 7X हमें यह चीज क्या करना है proof करना है क्या है यह चीज तो यह चीज है Y double dash is called to me 49 Y है ठीक है sir ठीक इसका derivative करता हूँ तो single derivative is called to me क्या होगा 500 constant ऐसी रहेगा E की पावर 7X का 7X ही होता है और 7 का क्या हो जाएगा 7X का 7 परलस में इसका क्या हो जाएगा 600 ऐसी रहेगा और E की पावर माइनस 7X का 7X ही रहेगा इसको सजा के अच्छे से लिख देता हूँ तो क्या हो जाएगा भिया 500 इंटू में 7 E की पावर 7X परलस माइनस माइनस 600 इंटू में 7 और क्या हो गया ये E की पावर माइनस 7X अब इसी का डबल डेरिवेटिव कर दो तो Y double dash is called to me 500 इंटू में 7 तो कॉंस्टेंट है ऐसी रहेगा और E की पावर 7X का 7X ही रहेगा और इभया 7X का क्या हो जाएगा 7 ठीक है सर माइनस 600 इंटू में 7 ऐसे ही रहेगा और E की पावर माइनस 7X का 7X और माइनस 7X का क्या हो जाएगा माइनस का 7 हो जाएगा यानि y double dash अगर देखा जाए इसको सजा का पहले लिख देता हूँ तो क्या हो जाएगा है 500 इंटू में 7 7 49 e की पावर 7 x माइनस माइनस फॉलस ये क्या हो जाएगा 600 इंटू में 7 7 49 और e की पावर माइनस 7 x हो गया ठीक है सर यानि y double dash इसकोल्टू में क्या हो जाएगा साफ साफ दिख रहा है कि 49 क्या सकता है दोनों में कॉमाना सकता है यहाँ भी और यहाँ तो अंदर क्या रह जाएगा 500 e की पावर 7 x फॉलस में 600 इंटू में e की पावर माइनस 7 x 49 x 49 मेंने कॉमा ले लिया यानि y double dash is equal to way 49 और यह पूरा टर्म देखो किसके बरावर है y के बरावर देखो y के बरावर देखो 500 e की पावर 7 x फॉलस में e की पावर माइनस 7 इसके पूरे एक्जामें क्या लिए सकता हूँ y और हमें यही चीज क्या करना था पुरूफ करना था तो हमारा equation में क्या हो गया पुरूफ हो गया प्लीज note down कर ले जिसको समझ मेंने आता वीडियो को back करके जरूर एक बार देख लो बाई चलो फटाफट इसको उतार लो तो अब करते हैं अपने question number 16 पर कहां पर 16 पर आये वाई तो question number 16 क्या कह रहा है if this is equal to me this यानि e y x plus में 1 is equal to me 1 है then prove that इसको हमें क्या करना है पुरूफ करना है इसका मतलब क्या हुआ भाई double derivative is equal to यह क्या है वाई या single derivative का क्या है यह इसका है यह चीज हमें क्या करना है पुरूफ करना है अच्छा सर तो आव यह या यानि single derivative और double derivative निकालना हमें तो भाई यह पहले इसको solve करते हैं चलो भाई सिंगल derivative निकालो भाई into other rule लग रहा है दो term है into other rule लगते हैं पहला ऐसे ही दूसरे का derivative ठीक है सर पहला ऐसे ही दूसरे का ओहो डेरिवेटिव का सिंबल लगाना भूल गया पहला ऐसे ही दूसरे का डेरिवेटिव ठीक है सर पलस में दूसरा ऐसे ही पहले का डेरिवेटिव ठीक है सर इस call to में 1 का डेरिवेटिव क्या हो जाता है 0, constant का 0 हो पहला ऐसे न दूसरे का ड्रोस पहले का ड्रिवेटीव अब क्या करेंगे सर तो यह की रहेगा और इसका क्या हो जाया शीम्पल 01 हो जायगा एक्स का 1 गल का खतम कहासा अब जाये बसा धूल का क्या और आ इमट का खत x plus 1 e की पावर y और y dash is called to में क्या हो जाएगा minus का e y ठीक है सर यहां into दजा के divide यानि y dash is called to में minus का e y upon में x plus 1 और यह क्या है e की पावर y e की पावर y से y कर जाएगा यानि y single dash is called to में minus का 1 upon में x plus 1 आ गया यह आगे हमारा single dash का value single derivative का अब इसी को double derivative कर दो इसी क्या कर दो double derivative कर दो double derivative क्या हो जाएगा भी या नीचे वाला ऐसे ही उपर का derivative ठीक है सर नीचे वाला ऐसे ही उपर का derivative plus में minus उपर वाला ऐसे ही नीचे वाले का derivative ठीक है सर upon में नीचे का square, नीचे वाले का square, ठीक है सर, यानि y double dash is equal to me, यह तो ऐसे रहाएगा constant का 0, तो यह पूरा item 0, और यह minus minus plus हो जाएगा, और इसका क्या हो जाएगा simple 1, इसका 1 है इसका 0, इसका atom 0 हो जाएगा तो पूरा item 0, यह 1 से कोई मतलब नहीं है, minus minus plus हो गया, इसका क्या हो जाएगा 1, upon में नीचे का square, यानि 1, x plus 1, क्या है, x plus 1 का whole square, यानि y double dash, इसको भी square से लिए सकता हूँ, 1 upon में, x plus 1 का whole square, 1 का square कर तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, तो साफ साफ दिख रहा है, इसको भी squaring both side कर लो, squaring both side करना, squaring both side, both, side, दोनों तरफ squaring करने क्या हो जाएगा, y dash का square, is called to me, negative का positive हो जाएगा, x plus 1 का whole square हो जाएगा, negative का क्या बना देगा है, positive square करने से, वहीं सेम कहानी, इसको भी मैं लिख सकता हूँ, कहानी खतम, यानि y double dash, इस पूरे की value को मैं क्या लिख सकता हूँ, y dash का square, hence क्या हो गया, prove hence, prove, यह हमारा कहानी हो गया, हमने क्या कर दिया, proof कर दिया, तो फटा फट इसको क्या कर लो गया, उतार लो, फिर विणते हैं, next question के साथ, 17 क्या है भाई, y is equal to me this, इतना लंबा चोड़ा दिख रहा है भाई, लेकिन है, कुछ नहीं, आओ, कहानी मैं पहले लिखता हूँ, यहाँ पर क्या क्या given है, तो y is equal to me क्या है भाई, 10 inverse x का square, यह चीज है, then so that, इसकी कहानी देखो, क्या कह रहा है, x square पलस में 1, ठीक है सर, यह लिख रहा है, का whole square, ठीक है सर, और y2, y2 मतलब double derivative, ठीक है, पलस में यह क्या है, 2x, 2x, और यह क्या है, x square पलस में 1, और यह क्या है, single derivative, इसको whole to me क्या होता है, यह चीज हमें क्या करना है, प्रूव करना है, यह चीज हमें प्रूव करना है, यह कैसर, चलिए करते हैं इसको, प्रूव, आवई, अब इसका derivative करता हूँ तो क्या हो जाएगा भया d y y d x या d y y d x के जगा में y d s लिखो इसका derivative किया तो y d s 2 आगे आ जाता है हंजी सर्ट 2 आगे आ जाएगा और ये वैसे का भी वैसे ही रहेगा ठीक है सर्ट और इस 10 x का क्या होता है 1 upon 1 plus x square होता है ठीक है सर, इसको थोड़ा सजा के लिख लेता हूँ, कहानी तब करते हैं सजा हो गया पहले से क्या दिक्कत है, यह हो गया कहानी हमारा अच्छा है से लिख लेता हूँ, कोई नहीं सजा देता हूँ y dash is equal to a 2 अंजा, 2 upon में 1 plus x square और यह क्या हो जाएगा हमारा 10 inverse x होगा, ठीक है सर, अब इसका क्या कर देता है double derivative कर देता हूँ, इसको इधर वेज देता हूँ, तो ज्यादा सही हो जाएगा क्या हो जाएगा, इसको इधर वेज दो, क्या हो जाएगा, 1 plus x square और यह क्या है single derivative is equal to में क्या है 210 inverse X अब यहां से इसको क्या कर देता हूं double derivative कर दो चलो यह double derivative करने के लिए क्या हो जाएगा पहला ऐसे ही दूसरे का derivative करने जाओंगा तो double dash हो जाएगा पॉलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative क्या हो जाएगा भईया पहले का 1 का तो 0 इसका क्या हो जाएगा 2X हो जाएगा ठीक है पहला ऐसे ही दूसरे का derivative पॉलस में दूसरा ऐसे ही पहले का derivative इसकोल टू का 2 और 10 inverse का क्या होता 1 अपॉन में 1 प्लस X square होता है फिर 1 प्लस x² को यहरे बेज़ दो one plus x² का क्या हो जाएगा one plus x² का क्या हो जाएगा whole स्कॉर और यह यह Bliss अ क्या था वही है two x को इições बेज़ दूगा तो one plus old x square और क्या हो गया सिंगल दैस-で Jean किर्फ करना था प्रूफ करना तो देखो इतने सही कहानी में हमारा कहानी हो चुका है कोई ज़्यादा दिक्कतवादी परसानी वाली बात नहीं है कहानी हो चुका है बाकि आप लोग समझदार हैं इसको कर देते हैं ऐसे और मैं लगा देता हूँ इसको ऐसे बिल्कुल ही इजी है और कुछ इसके अंदर नहीं करना था तो कहानी हमारा यहां तक हो चुका है ठीकत प्लीज नोट डाउन कर लो